आगे आप लोग मैं लाइव देख पा रही हूँ लाइव शुरू हो गया है जल्दी से बताईए फटा फटा आज आप लोगों ने आज के कोशन का आंसर नहीं दिया है मुस्किल से दो चार ही विद्यार्थियों ने आज का आंसर दिया है तो जल्दी से सभी लोग एक बार आज जो आपको मैंने प्रशन यहां पर दिया है इस प्रशन का उत्तर जल्दी से बताईए कौन सा उप्सन होगा जल्दी से फटा फट प्रशन पढ़ रही हूँ मैं रस बताना है आज हमारी रस की क्लास होने वाली है आप लोग जैसे ही थमनेल को दिखा होगा आपने पहचान लिया होगा तो आज हम रस की क्लास पढ़ने वाले हैं लेकिन उससे पहले हम यह प्रशन करेंगे जल्दी से फटा फट मुझे आंसर बताइए मैं तभी आप क्लास को आगे बढ़ाओंगी जब तक आप लोग अपना आंसर नहीं बताएंगे मैं क्लास को आगे नहीं बढ़ाओंगी प्रशन आपका है निमने में से कौन सा रस है ठीक है आपको बताना है आपका पद्ध्यांस दिया है यहां पर WHİND के वासी, UDASी, तपोवरत धारी, महाबिन नारी, दुखारे आप लोगों को दिये हैं यहां पर करूडरस दिया है, हासरस दिया है, श्रणगार दिया है और भैयानक चार option आपके सामने हैं जल्दी से फटाफट अपना answer देना सुरू करिए इसमें answer आपका क्या होगा मैं देख रहे हूँ यहाँ पर answer जो आपका आ रहा है answer आ रहा है A, बहुत सारे लोग इसका answer A दे रहे हैं बहुत सारे लोग इसका C answer दे रहे हैं कि बहुत लोग डी आंसर भी दे रहे हैं और कुछ लोग इसका आंसर भी बता रहे हैं कि जल्दी से फटाफट करुण रस बहुत जादा लोग बता रहे हैं पहरा अप्शन जो है आपका आज यह मैंने प्रशन क्यों उठाया है देखो आप लोगों को इतने सारे टीचर अभी तक पढ़ाते रहे होंगे और आज तक आप जिस तरीके से पढ़ते हैं या साल्फ भी पढ़ते हैं तो आप लोग आधारित हिंदी को पढ़नी की कोशिश करते हैं और मैं इसी के उल्टे आपको कहती हूं कि हिंदी आपको पढ़नी है रट के नहीं समझ के करनी है यानि हमें समझना है तो इसी वज़े से यानि उसी बात को आज बताने के लिए मैंने आपके सामने यह प्रशन लिया है कि आप रटते हैं इस प्रशन का आंसर आप लोग दे रहे हैं बहुत सुंदर बहुत बढ़िया आप बिलकुल में यों उमीदों पर खरे उतरे हैं और मुझे यह उमीद थी के आप इसका आंसर ई ही बताएंगे और ये मुझे उमीद नहीं थी कि आप इसका अंसर D भी बताएंगे ये वाली उमीद मुझे बिल्कूल भी नहीं थी C पर भी थोड़ा सा था 20% था कि C इसको कोई बता सकता है वो भी किस वज़े से नारी जो दिया है यहां पर तो अक्सर हम नारी मतलब सरंगार यही मान लेते हैं ऐसे ही कुछ हमें ट्रिक दी जाती है ना लेकिन जो B answer देने वाले हैं दो तरह के student है B answer देने वाले या तो वो निधी अकेडमी के student है या फिर वो आप्षन को रचने वाले हैं जिन्होंने option काया यानि इसको याद किया और देखा कि इसका answer तो हर बार I.O. क्या देता है? B. देता है और उन्होंने इसका answer B. रेट लिया चलिए आपको बता देती हूँ यह जो आपका प्रश्ण है इसका जो option है वो है B. आप कहेंगे कि मैडम हमें तो कहीं से भी नहीं दिख रहा है इसमें जो करुणरस बता रहे हैं उनका बताती हूँ जिन्होंने इसमें answer करुणरस लगाया है उन्होंने किस आधार पर लगाया है उनको उनके teacher ने या उनकी trick ने जो उन्हें trick बताते हैं उन लोगों ने उन्हे से इन चीदों को प्रदर्शित करने वाले शबद अगर दिखाई Deux तो आप उनको क्या कर देना करूंरस लगा देना अब अब लोगोंने यहां पर क्या देखा होगा कि यहां पर उदासी शब दिया हुआ है फिर दुसरा यहां पर दुखारे सब दिया हुए है, तो जरूर इसके अंदर करूनरस होगा, इसलिए आपने अप्सन बता दिया, अगर आप मेरी बात से सहमत है कि हाँ मैडम ऐसे ही सोचा है, तो एक बार और मुझे आंसर बताईए, मतलब आप कमेंट करके बताईए कि हाँ मैड रटना क्यों खतरनाक है, रटना इसलिए खतरनाक है, जैसे आपने रटा है, यह कोशन हर बार आपके एक्जाम में क्यों आ रहा है, यह लगबग 12 साल से इस कोशन को मैं बार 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 देखती हूँ कि हर साल किसी ना किसी एक्जाम में यह आही जाता है, क्योंकि हर बार इ काने की संभावना बढ़ जाती है क्योंकि वो बहुत सारे स्टूडेंट को क्या कर रहा है निकाल रहा है परिक्षा से बाहर निकाल रहा है इसलिए वो वापस आता रहता है तो यह आपका जो यहां पर गलत हुआ है आपको इस पर यह ध्यान देना है कि यह गलत हुआ तो क्य लेकिन फस जाते हैं तो रट्टू तोता नहीं बनना है समझना है चलिए एक बार देख लेती हूँ आप मेरी बात से सेमत हैं इसी आधार पर आपने लगाया था ना चलिए खैर मैं आप बहुत जादा आपके आंसर्स को नहीं देखूंगी इसमें क्योंकि मुझे थोड़ा डिस्टर्ब होता है जब मैं कमेंट्स देखती हूँ और मैं आप लोगों को अब यहीं कहूंगी कि आप लोग ना कमेंट्स करना बंद करिये अभी फिलहाल के लिए यह जो कमेंट्स करनी है ना आपको इन कमेंट्स को आप बाद में करियेगा जब क्लास हमारी खतम हो जाए आज हम रस्ट पढ़ने जा रहे सबसे पहले चीज़ ध्यान रखिएगा आज मैं आपको कई सारी बाते बताऊंगी आज की क्लास किन-किन स्टूडेंट के लिए मह महत्पूर्ण है जिन स्टूडेंट का अबजेक्टिव पेपर होता है उनके लिए तो महत्पूर्ण है ही यह कौशन भी कौशन की प्रकृति भी उसी तरह से दी है लेकिन जो विद्यार्थी जैसे PCS की तैयारी कर रहे हैं या जो सब्जेक्टिव एक्जाम देते हैं जिन के लिए इस तरह से आता है कि कैसे पद्यांस की व्याख्या करें या जिन को आता है किसी चीज की व्याख्या करने के लिए दिया रहता है वैसे स्टूडेंट के लिए भी यह most important है क्योंकि एक तो यहां मैं आपको रस निकालना बताऊंगी ही कि रस कैसे पहचानते हैं और दूसरा इसके साथ ही साथ मैं आपको रहा व्याख्या करना भी सिखाऊंगी कि किसी चीज का भावार्त कैसे आप निकालते हैं और तीसरा जो सबसे महत्पूर्ण है वो यह है कि आपको कुछ बातें एकदम अलग लगेंगी आप कहेंगे अरे वाह हिंदी भासा में इतनी ऐसी चीजें में पढ़नी पढ़ती हैं हमें यानि स्रंगार से संबंदित या जिसे आप कहते हैं हिंदी साहिते यानि कावे जिस चीज को आप मूवियों में खोजते हैं जिस आनंद को आप मूवियों में खोजते फिरते हैं या आप उनको सीयल में देखते हैं वही नहीं नगी बाहों से समझेगे यह पंग्ती क्या कह रही है इन पंग्तियों ने कहा है कि विंद्य 28 सिर्फ इसर्फ के Co व्रत धारण कर रखा है, बिनू नारी, बिना नारी के महा दुखी है, अब बताए आपको इस बात पे हसी आएगी या नहीं आएगी? जिसने तप करने का वरत लिया हुआ है और वो तप करने की बजाए इस्तरी के बारे में सोच रहा है तो ये हास्पद है की नहीं तो हास्पद है ना यानि अगर जो अपने आपको सन्यासी कहता है जो अपने आपको तपस्वी कहता है और वो सुरंगार की बात करता है तो इस पर हम क्या करते हैं हसते ही है न तो यहाँ पर जब आपको ये बात पता चलती है कि एक तपस्वी यानि जो कुछ तपस्वी है वो बिना इस तरी के बड़े ही दुखी है तो आप एकदम से हस पड़ते हैं कि आरे जब वो सन्यासी है तो उसको इस तरी की क्या जरूरत तो यहाँ पर हसी आती है तो आपको इसी बात को समझना है यानि जो हमारा रस है वो भाव बताता है कि किसी पंक्ती के पीछे का भाव क्या है उससे हमारे मुन में क्या आता है वही हमारा रस होता है इस बात से नहीं फर्क पड़ता कि पंक्ती में शब्द क्या दिये हुए है अगर पंग्ती में शब्दों के उपर आप जाएंगे तो ये गलत चीज होगा तब ही आपका क्या इस तरह का हादसा हो जाता है कि जहां पे हादसे रस था वहां आप क्या लगा देते हैं करूर रस लगा देते हैं लेकिन मुझे ये बात समझ में नहीं आई कि ये भयानक रस आप लोगों ने कैसे लगा दिया या स्रंगा रस चलो स्रंगा रस तो आपने नारी की वज़े से लगा दिया होगा लेकिन भयानक रस कैसे बताया मुझे ये वाली बात समझ नहीं आई खेर इस पर में रिसर्च कर मन में आता है तो हम जब रस की परिभासा की और चलते हैं तो हमें पता चलता है कि जब किसी कावे को पढ़कर सुनकर या देखकर हमारे मन में जो भाव उत्पन होता है उस भाव से जो हमें फिलिंग यानि जो हमारे मन में भाव आ रहा है वो अच्छा है बुरा है कैसा है उस भाव को ही हम क्या कहते हैं रस कहते हैं चले इसके बारे में विस्तार से कुछ चीज़े पढ़ते हैं यह पंक्ति मैंने यहां पे आपकी कुछ ली थी जैसे इसी चीज़ को समझाने के लिए लेकिन इस वाला पॉइंट को यानि जो यह हासरस है आपका इसको मैं विस्तार से आपको समझाऊंगी यानिया इसी की आगे पंग्तियां हैं जो आपको बताती है कि इसमें छोटा मोटा हासरस नहीं है, बहुत बड़ा हासरस है, जब हासरस हम पढ़ेंगे, उस समय में इन पंग्तियों की व्यक्षया आपको पूरी तरह से तब आपको पता चलेगा कि अच्छा इसमें इतना बड़ा हास रस था ठीक है तो हम शुरुबात करते हैं अपने रस की जैसे ही सुरू से पढ़ रहे हैं बिल्कुल अब एक बात और ध्यान रखना रस पढ़ते पढ़ते ना रस में खोमत जाना आपको अपनी परिक्षा का भी ध्यान रखना है आपकी परिक्षा में कौन-कौन सी चीज़े पुछी जाती है उस पॉइंट पर भी हम बात करेंगे और जो रस में हम जिस उदेश से यानि रस को पढ़ रहे हैं कि थोड़ा सा मनुरंजन भी हो जाए तो वह भी पढ़ेंगे लेकिन आपको जो आपका उदेश है आपकी परिक्षा में पूछे जाने वाले प्रेशन उन पर भी फोकस करना है इसलिए आप नौट डाउन भी साथ की साथ करते रहिएगा ठीक अगर आपको ये पीडिएफ चाहिए जो मैं आगे दूंगी तो आप मेरी एप पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं वहा रसका साबदिक अर्थ क्या है ठीक है तो रसका साबदिक अगर आप से पूछ लिया तो आपको ये बताना होगा आनंद ठीक है अगर आपको यह आपके ऑप्संस में दे सकता है परिभासा आपकी दिय है जब किसी कावे को पढ़ते या सुनते या देखते समय जिस आनंद क रस के बारे में बताया किसने था उनको सबसे पहले तो भरत मुनी ने बताया तो आपको ये याद रखना होगा कि रस के बारे में व्याख्या करने वाले कौन थे तो भरत मुनी थे कहां पर बताया उन्होंने किस ग्रंथ में बताया तो नाट्टे सास्त्र नामक ग्रंथ था उनका, उस ग्रंथ में इनोंने इसकी चर्चा की है इसके साथी साथ भरत्मुनी के अनुसार रस की संख्या आठ होती है देखो हमारे जो रस है ना, रस की संख्या को लेकर भी बड़ा विवाद रहता है कई तरह के questions आ जाते हैं, तो आपको ना इसमें बिल्कुल clear रहना है जब आपका exam, आपसे question पूछे कि कुल रस कितने होते हैं, तो आप बताएंगे रस होते हैं 11 अगर आपसे पूछा जाए कि भरत्मुनी के अनुसार हमारे रस कितने होते हैं, तो बताएंगे आप 8 यह आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है, किसके अनुसार, भरत्मुनी के अनुसार, प्रशन को ध्यान से पढ़ना है तीसरा एक और पॉइंट आता है, नट्टे विधा के अनुसार, तो आती है आपकी संख्या 9, यानि 9 तो वो 9 कैसे आगे चर्चा करते हैं, देखो, यहाँ पर आपका यानि पहली संख्या तो आ गई, भरत्मुनी के अनुसार 8 फिर दूसरा दिया है सर्वमत के अनुसार, अब आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि सर्वमत के अनुसार रस कितने हैं या फिर सिंपल पूछ सकता है कि रसों की संख्या कितनी है ऐसे में आपको क्या बताना है? 11 होती है दूसरा यानि तीसरा टाइप जो है आपका नाटक विधा के अनुसार रसकी संख्या होती है 9 अब ये रसकी संख्या 9 कैसे होती है? इसको मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूं डिटेल में देखो एक बात और आपको बताती हूं मैं हर एक चीज़ को आपको डिटेल में क्यों बताती हूं? मेरा मानना ये है कि रटनी की बजाए जब आप किसी चीज़ के नीचे का आधार जाने लेते हैं ना तो कितने भी प्रकार के question आपसे examiner पूछे आप सब को solve कर सकते हैं आप सब को आसानी से कर लेते हैं इसलिए आपको आधार जानना जरूरी है और आधार जानने से एक चीज़ भी होती है कि आपको अपने इस दिमाग पे बोजा रखने की जरूरत नहीं होती यानि आपको याद रखना है याद रखना है ऐसे करने की जरूरत नहीं है क्या होता है आपको आपने एक कहानी सुनी आपको समझ में आ गया आपको याद हो गया जैसे मैंने आपको बताया कि नाट्टे विधा के अनुसार 9 रस होते हैं क्यों होते हैं 9 रस तो जो नाट्टे विधा के लोग हैं उनका कहना है कि जो भक्ती रस और वातसले रस यानि हमारा दसवा और ग्यारवा जो हम 10 वे नमबर पर या 11 वे नमबर पर पढ़ते हैं, वो जो हमारे दो रस हैं, उनका जो स्थाई भाव है, वो रती है, ठीक है, और वो रती कैसे, अगर मालो हम भक्ती रस की बात करते हैं, तो हम कह देते हैं, वाजसले की बात करते हैं, तो संतान विश्यक रती कह देते है अब इन चीजों को यह इस विश्यक रती क्या है, संतान विश्यक रती क्या है, यह सारी चीज में आगे डिटेल में आपको समझाओंगी, बस अभी आपको न दो यह चीज जाननी है कि इनका भी स्थाई भाव क्या होता है, रती होता है, और हमारा जो स्रंगार रस है, इसका भाव इस्थाई भाव रती होता है तो नाट्य विधा की जो लोग है उसकी मानेता को रखने वाले जो लोग हैं तो वो कहते हैं कि ये दोनों रस है ये भी स्रंगार रस का हिस्ता हो जाते हैं तो इस तरह से घट के संख्या किपनी रह जाती है नो रह जाती है फिर उनका कहना है कि स्रंगार रस के चार उपभेद होते हैं संयोग वियोग वातसल्य और भक्ति लेकिन हमारे कुछ जो विद्वान है वो इस मत को नकारते हैं वो कहते हैं कि वात्सल्य और इश्वर में इनकी भक्ती में वासना नहीं होती जबकि स्रंगार रस में वासना होती है तो इसलिए हम इसके उपवेद में इसको नहीं रखेंगे हम इसको बिलकुल स्वतंत्र रखेंगे तो जब इसको यह स्वतंत्र रख देते हैं तो फिर संख्या जो है वो 9 से 11 हो जाती है तो इसलिए आपको ध्यान रखना है जो लोग नाटे विधा के मत को रखते हैं वो रसों की संख्या 9 रखते हैं तो वो भक्ती रस और वात्सल्य रस को स्रंगार के भेद में रखते हैं तो यानि कहने का मतलब है घुमा फेरा के वो भी 11 रस ही पढ़ते हैं अब आपके एक्जाम में टोटल जो संख्या पूछी जाएगी वो 11 ही पूछी जाती है नोर्मली यह जो 9 संख्या वाला जो पॉइंट है यह आपका TZT, PZT या फिर जो सिक्षक यानि सिक्षक के यानि जो यह कोशन आपके वहाँ पर आते हैं तो यह आपको ध्यान रखना है तो यह पॉइंट आपने समझ लिया इसके बाद एक पॉइंट और रहे गया आपसे जो कोशन पूछा जाता है कि कावे की आत्मा या कावे का प्राण तत्व किसको माना जाता है तो रस को हम का पॉइसा भी देखें आप से कॉशन कूछ लिया जाता है यह समझ लीजे कि चार-पांच कॉशन जो ना चार-पांच अंक हैं आपके बिलकुल एक दम से चलिए अब आगे बात करते हैं जब हमने रस के बारे में बात किया ना तो रस आपके कुछ अवियव होते हैं अविय आपके एक्जाम में कॉशन कैसे पूछा जाता है क्योंकि अगर हमें यह पता चल जाता है कि हम जो चीज पढ़ रहे हैं उसका उद्देश क्या है तो हमें चीजे ज्यादा अच्छे से समझ में आती हैं आपके एक्जाम में रस नाम के टॉपिक से जो प्रशन पूछे जा आपको दो पंक्ती अभी दी विंदिके वासी उदासी तपोवरत धारी ऐसे आपको पंक्ती दी होगी आपसे पूछ सकता है कि इन पंक्ती में रस क्या है सबसे पहला पॉइंट दूसरे टाइप का कॉशन हो सकता है कि इसका इस्थाई भाव बताईए क्या पूछ सकता है इस पूछ सकता है कि इसमें संचारी भाव कौन सा होगा क्या पूछ सकता है आपको संचारी भाव कौन सा होगा या इसके अलावा दो परिंट और पूछ सकता है कि इसका आस्रिया अलंबन क्या होगा इसका विश्या अलंबन क्या होगा या फिर इसका उद्धी कर रहें तो आपके एक्जाम में मुस्ट इंपोर्टेंट जो प्रकार के कॉशन रहेंगे वो रस और इस्थाई भाव यह दो पॉइंट पर ही रहते हैं 90 परसेंट आपका इतना ही पूछता है लेकिन अगर आप फिर सिक्षक की तयारी कर रहे हैं यानि टीजीटी पीजीटी यह टैट व्ट अगरा इनकी तयारी कर रहे हैं तो जितने मेरे टाइप बताए हैं वो सारे टाइप के एक्जाम में कॉशन पूछे जाते हैं इसी के साथ साथ अगर आप MPSI की तियारी कर रहे हैं तो ये सारे आपके लिए महत्पूर्ण हो जाते हैं या दखिए रस अलंकार और चंद ये तीन टॉपिक MPSI या हम कहें मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश के जितने भी एक्जाम है उनके लिए most important है MPSI में आपको पता है सतर नंबर का आपका जो question आता है और सतर नंबर में से अगर आप मुझे अक्सर student बोलते हैं कि अगर मेडम सतर में से हमें साथ भी मिल जाए ना तो हमें बहुत हमारे लिए बहुत अच्छा होगा लेकिन मैं कहती हूं कि साथ से आपक तीन टापिक आपने अच्छे से कर लिए ना आपके 10 से 12 अंक बिल्कुल सेफ हो जाते हैं तो आपको और उसमें ये सारे टाइप पूछे जाते हैं जो मैंने आपको बताया अब सबाल उठता है आपका कि तो फिर ये उद्दीपन क्या है अनभाव क्या है विश्या आलंब क्या है संचारी भाव क्या है तो हम इनको पहचानेंगे कैसे तो इनकी प्रकृति कैसी होती है इनको पहचाने का तरीका क्या होता है ये होते क्या क्या है अगर हम इन चीजों को जान लेते हैं तो हमें पंक्ती में निकालना चाहता है तो चलिए ठीक हम इनको निकालते हैं फिर हम इनकी क्या करते हैं, इनको एक एक करके पढ़ते हैं, चलो मैं पढ़ाती हूं यहाँ पर सीधा, एक एक करके हम इन सब के विजय में पढ़ते हैं, सबसे पहला हमारा दिया, यानि हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा रस है उसके चार आवियव हो गए, चार भाग हम रस को चार भागों में बाट देते हैं, क्या एक स्थाई भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव अब इन चीजों को समझ लीजिए, इस्थाई भाव क्या होता है, इस्थाई भाव कहते हैं, वे भाव जो हमारे हिर्दे में जन्म से लेकर नत्यू तक हमारे हिर्दे में ही रहते हैं यानि हम कह सकते हैं कि ऐसे भाव, जो हमारी पैदा होनी से लेकर मरने की अवस्था तक हमारे हिर्दे में व्राजमान रहते हैं, उन भावों को हम स्थाई भाव कहते हैं और जब हम इस थाई भाव के बारे में डिटेल चचा करते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे पास ना सिर्फ और सिर्फ नो तरह के भाव हैं जो हमारे हिर्दे में जन्म से म्यत्यू तक हमारे पास होते हैं और सब के पास होते हैं ये नो भाव ऐसे हैं कि कोई व्यक्ति ये न देटेल चर्चाना इसके तुरंट बाद ही करेंगे तो हमने पहले जाना एक होता है स्थाइभाव, जो हर्द में इस्थाई भाव जग रहा है उसे हम विभाव कहते हैं अब इसकी भी डिटेल चर्चा करेंगे यह विभाव भी हमारा दो प्रकार का होता है उद्धीपन और आलंबन ठीक है तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे आगे तुरंत इसी के तुरंत बाद आनुभाव का मतलब क् देखें तो आनुभाव का मतलब होता है चेस्टा आस्रे के द्वारा जब उसके हर्दे में जो भी भाव जगा है उसके तुरंत बाद जो वो क्रिया प्रतिक्रिया करता है वही क्या कहलाती है अनुभाव कहलाती है और बात करें हम संचारी भाव की तो संचारी भाव संचा करने के लिए आते हैं कि हर्दे में कौन सा भाव जगा है हमारे हर्दे में कौन सा भाव जगा ये बताने के लिए जो भाव आते हैं उनको कहते हैं संचारी भाव अब इस तरह की परिभासा आपने किताबों में तो बहुत बार पढ़ी होगी लेकिन इनको समझते हैं अपनी आम जिंदिगी से चले आपके जीवन से उधारण लेती हूं सबसे पहले उधारण लेती हूं में श्रंगार रस का बहुत पसंद है आप लोगों को श्रंगार रस तो सबसे पहले उधारण श्रंगार रस से ही लेती हूं अगर श्रंगार रस हमारे सामने हो तो उसका इस्थाई भाव, उसका विभाव, उसका अनभाव और उसका संचारी भाव हम कैसे पहचानेंगे तो चलिए थोड़ी देर के लिए हम आपके बचपन में चलते हैं अब अगर आप बचपन जी रहे हैं यानि कौन सी अवस्था में जिस समय आप 10th, 11th, 12th वाली एज में हैं अगर आप अभी उस एज में हैं तो अभी भी फील कर सकते हैं अगर आप 10 साल पहले, 20 साल पहले या 30 साल पहले इस एज में आए थें तो थोड़ी देर के लिए फ्लैस बैक में चलते हैं सपोज करो एक सीन है, एक द्रस से, एक द्रस से अपने दिमाग मर लेके आते हैं आप 11 क्लास में थे और आपकी छुटिया खतम हुई है, आज छुटिया खतम हुई है, कल से आपका स्कूल खुलने वाला है आप मन में सोच रहे थे यार छुटिया तो बहुत जल्दी खतम हो गई, थोड़े दिन और रहती तब ही आपका दोस्त आपके पास आता है, और वो आपको एक information देता है कि सुना है, एक साल के लिए कोई नया चेहरा स्कूल में पढ़ने के लिए आया है excitement हो गया आपके मन में, अच्छा वो पढ़ने आया है, मतलब आप जानगे वो कौन है आपके opposite, जो आपके opposite बंदा है, उसके बारे में बात कर रहे है तो आप अगले दिन एकदम से जो आप नहीं चाह रहे थे स्कूल जाना लेकिन आज आप जल्दी चले गए और जल्दी जाने के बाद, क्योंकि स्कूल में आप सबको पहचानते है तो आप अपने घर जैसे स्कूल में जाते हैं, स्कूल के गेट पर खड़े हैं सुबह से अग कोशिश कर रहे हैं कि कब आए वो नया चेहरा कब देखें तो आपने देखा एक नया चेहरा सामने से आ रहा है अब आपने जैसे ही उस चेहरे को देखा आपके मन में प्रेम का भाव जगा तो प्रेम का भाव जगा वो था इस्थाई भाव अब ये प्रेम का भाव क्या है रती ये है स्थाई भाव जिसको आपने देखा वो है विभाव यानि कारण जिसके प्रती आपके मन में भाव जगा वो है कारण विभाव और जो आपके मन में भाव जगा वो है स्थाई भाव अब जब वो आपकी बगल से गुजरे तो आपने यूँ ही कह दिया कि स्वागत है आपका या most welcome अब ये जो आपने अपने मुह से जो बात उचारित की ये है आस्रिया आलंबन की चेस्टा जिसको आप कहेंगे अनुभाव ये क्या है उसकी चेस्टा क्रिया प्रतिक्रिया जब आस्रिया आलंबन के मन में भाव जगा तो उसने क्या क्रिया प्रतिक्रिया की तो ये है अनुभाव और जैसे ही आपने उनको बोला कि most welcome तो वो smile कर दी और जो आपके दोस्त थे आप जैसे ही उन्होंने smile किया आप खुशी से उचल गए, एक दम से उचल गए, आपके मन में क्या आया? उत्साह, जोस, उल्लास, जो उत्साह, जोस और उल्लास आपके पास आया, वो था संचारी भाव, जिसको देखकर आपके दोस्त समझ गए कि भाई तो प्रेम में पड़ गया, तो वो था संचारी भा यानि वह ज होटसा जो मंग थी वह संचारी भाव तो यह है हमारे स्रंगार रस इसी तरह से अगर muy स्रंगार रस लेकर अगर चलिए भयानक रस लें तो भयानक बिलकुल आराम से समझना यहां पर हमारी क्लास ऑफ लाइन जाना है आप को पर आप आराम से पढ़ रहे हैं, तो मैं आराम से ही आपको सारी चीज़े समझाऊंगी, बहुत अच्छे से समझाऊंगी, तो जैसे ही आपको, अब इसमें मैंने आपको स्रंगार रस समझाया, इन्ही चीज़ों मैं आपको भयानक रस समझाती हूँ, भयानक रस में कैसे आपका, कौ कौन सा विभाव होगा कौन सा अनभाव होगा कौन सा संचारी भाव फिर अब दोबारा आप इमेजन करो आप उस कहानी से बाहर आ जाओ उस कहानी को हम बीच-बीच में लाते रहेंगे उसको भोलना नहीं रखना एदिमाग में ठीक तो आप जैसे suppose करो, एक नहीं कहानी बनाओ अपने दिमाद में। कहानी ये है कि आप अपने school से या आप जो जो भी हैं स्कूल में हैं या आप ओफिस जा रहे हैं, आप इंस्टिचूट में जा रहे हैं आप ये समझे आपके घर से आप जहां हर रोज आते जाते हैं, चाहे वो आफिस है, स्कूल है या कोई भी, उस बीच रास्ते में एक सुनसान जगा पड़ती है, जहां पर छोड़ा था जंगल है, अब वो जंगल टाइप से है, अब ऐसे तो बहुत अच्छी सड़क बनी हुई है, उसमें आप हर दिन आते जाते हैं, आप डरते नहीं हैं, लेकि आज जब आंधी तुफान आये, तो उस जहाडी के ऊपर कहीं से कोई सफेद चादर आके गिर गई, और जब आंधी तुफान आ रहे थे, बारिस आ रहे थी, तो उस बारिस की वज़ा से एक कोई जो आवारा कुत्ते होते हैं, वो उसके नीचे छिप के बैठ गया है, आप आपको इस बारे में नहीं पता, अंधेरा हो गया है, आप अकेले हैं सडक पर, और अंधेरी रात है, अंधेरी रात होने की वज़े से दूर से वो ज़ड़ी आपको किसी व्यक्ति का एहसास करा रही है, आपको पता है कि वहाँ पर ज़ड़ी है, लेकिन वहाँ पर आपको कैसा एसास हो रहा है कि कहीं कोई व्यक्ति बैठा है आपको हलका हलका सा डर लग रहा है ठीक है तो हलका हलका सा डर यानि जो भै और पर रहा के आप जैसे ही आप वहां जा रहे हैं तो जारी के पास वल ही रास्ते पे कुछ आवाज करने वाली चीज पड़ी हुई थी, आपका पैर उस चीज पर पड़ जाता है, और आपके पैर से हुई आवाज से जो वो कुता जो जारी में छिपा हुआ था, वो एकदम से डर के बाहर भागता है, आपको पहले से ही डर लग था, आप बिना आव देखेना ताव, आप एकदम से चिला के जोर से भागे वहां से, आप यहां पर समझेगा, जो वो जो कुता था, जो निकला आचानक से जारी से, वो हो गया विभाब, कारण हो गया, उसकी वज़ा से आपके मन में न डर उत्पन हुआ, इस थाई भाब कौन सा है, भै, और जब डर उत्पन हुआ, तो आपके मुँ से क्या निकल गई, एकदम से चीख निकल गई, और आपने दोड़ना सुरू कर दिया, तो जो चीख निकली और जो आप दोड़े, वो है अनुभाब, आसरे की क्रिया, प्रितिक्रिया, आसरे की चेस्टा, और पिर जब आप थोड़ा सा आगे जाके रुके, तो आपकी सांसे चल रही हैं तेज से, डर के मारे आपका चेहरा पीला पड़ गया है, तो चेहरा पीला पड़ जाना, यानि आप क्या है, एकदम से भैबीत हैं, कांप रही हैं, और जो आपकी सांसे चल रही हैं, वो क्या है संचारी भाव तो ये आपका यानि चार हमने इसमें देखी तो इस तरह से इस्तिती, परिस्तिती और ये सारी चीजें हमारे आती है कोई भी रस हो आपका चाहे वो आपका स्रंगार रस हो चाहे वो आपका हासर रस हो चाहे वो आपका भ्यानक रस हो आप हर रसमें इसी तरह से चीजों को पहचान सकते हैं तो चलिए इनको एक-एक करके आपको और पढ़ लेते हैं यानि हम समझ लेते हैं एक-एक करके कि चीजे कैसे हमारी बनेंगी आगे हम बात कर लेते हैं इस्थाई भाब की और इनकी जो संख्या है इनकी कुल संख्या नौ मानी गई है ये आपको fact बिलकुर याद रखना पड़ेगा ठीक है अब नौ में कौन-कौन से आती है पहला आता है रती पहला नहीं आप आगे पिछे करके याद कर सकते हैं अभी आप मुझे ये बताएंगे कि ये नौ के आश्यरे को यानि जब हम में हम सर्प्राइज होते हैं आश्यरे जुगुपसा का मतलब होता है घ्रणा जो हमारे मन में हेट की भावना आती है घ्रणा और उसके बाद निर्वेद तो ये हमारी क्या हो गए नौ हो गए अब निर्वेद क्या होता है निर्वेद कहते हैं हम वेराग को, जो हमारे मन में न सन्यास लेने की जो भावना आती है, निर्वेद, वेराग मतलब सन्यास लेने की भावना, उसको कहते हैं निर्वेद, तो हमारे मन में नो, कौन-कौन से, रती, शोक, हास, क्रोध, भय, उत्सा, विश्मे, जुगपसा और निर्वेद, ये हमार इस्थाई भाव हो जाते हैं अब इसके बाद आपका दिया है जैसे संतान विश्यक रती और संतान विश्यक रती जिसको हम स्ने या ममता भी कह सकते हैं और इस विश्यक रती ये दोनों हमारे क्या है रती के ही भेद हैं यानि रती माने प्रेम होता है रती का मतलब क्या है प् यह हमारा किसका है यह हमारा भक्तिरस का है ठीक है तो चलिए हमें यहाँ पर यह पता चलता है अच्छा आप में से कोई ऐसे भी इंसान है जो यह सोच रहे हों कि मैडम हमारे मन में न सारे भाव तो हैं लेकिन बस यह क्या है निर्वेद नहीं है कुछ लोग मुझसे बोलते हैं कि सन्याज की भावना हमारे मन में नहीं है अक्सर स्टूडेंट ऐसे ही बोलते हैं अच्छा कहीं पे तो कई बार तो हमारे ऐसे ऐसे विद्यारती आते हैं जो कहते हैं कि मैडम हमारे मन में रती नहीं है जो कहते हैं कि हमारे मन में रती नहीं तो मैं अक्सर इस बात पर एक बात बोलती हूँ, कि दे कोई ये बात जानना, अगर कोई कहता है ना कि नौ में से एक भी भाव हमारे, कोई एक हमारा भाव हमारे मन में नहीं है, तो ऐसी अवस्थाना दो ही लोगों के साथ है, दो लोग कौन से, एक तो वो लोग जो जूट जिनने अपने मन के भाव ही नहीं पता, कि हमारे मन में कौन-कौन सा भाव आता है, तो पहले वो लोग होते हैं, और दूसरे वो होते हैं, जिनने डॉक्टर की जरूरत है, मतलब वो स्वस्थ नहीं है, यदि जिनके मन में ये नो इस्थाई भाव नहीं है, तो वो जीवन में रहना चाते हैं, परिवार में पारिवारिक जीवन में रहना चाते हैं, परिवार के साथ रहे हैं, ये निर्वेद आपने कहा कि ये तो सन्यास की भावना ये कैसे, तो ध्यान रखिएगा ये जो हमारे इस्थाई भाव है न, इन नौ में से कोई एक इस्थाई भा रखे हैं लेकिन नो में से हमारे मन पर हावी होता है वो कोई एक है लेकिन इन 9 में कोई एक ही भाव हमारे मन में हावी होता है सारे एक साथ नहीं होते, दबे हुए होते हैं, लेकिन इन में से कोई एक ही होता है, इसी वज़े से तो इनको नाम भी दिया गया है इस्थाई भाव, इस्थित रहने वाले जो हमारे मन में इस्थित बचे हुए हैं, लेकिन एक बात याद रखेगा, संचारी भाव और कुछ भाव ऐसे होते हैं, जो हर किसी के मन में नहीं होते हैं, यानि हर व्यक्ति के पास ऐसे सारे भाव नहीं होते हैं, तो संचारी भाव हमारे 33 होते हैं, तो 33 संचारी भाव हैं, मैं उनके बारे में भी आपको तुरंत बताऊंगी, तो उनमें से हमें, जैसे हम कहते हैं, 9 के 9 इस्थाई भाव हमारे हिर्दे में है, लेकिन जो हमारे 33 भाव है, वो सबके सब हमारे हिर्दे में नहीं हوتे, यह दोनों में अंतर है, तो इस्थाई भाव इसी लिए कहते हैं कि इन तीनों यानि नौ के नौ में से कोई एक भाव हमारे उपर रहता है, हावी रहता है तो कहा जाता है हमारे जीवन में लगबग-लगबग 70 यानि 80 या हम कहें 70 से 80 परसेंट जो भाव हमारे जीवन काल में हमारे उपर रहता है वो होता है रती का और ये समझिये कि अगर ना होना ऐसा तो हमारा जीवन दूबर हो जाएगा हम प्रेम भाव में अपना पूरा जीवन गुजारनी की कोशिश करते हैं और सबसे और बाकी जो हमारे भाव हैं वो छड़ी कोते हैं जैसे आप देखे लो मालो क्रोध की बात करो तो आप खुद ही बताईए 24 गंटे में से अगर आपको कभी गुस्सा आता है वैसे ही हमारा यह निर्वेद है जब हमें कोई ऐसा भाव हमारे हिदे में आता है या हमारे आसपास कुछ ऐसी घटना गटती है जिससे हमें यह संसार व्यर्थ लगने लगता है ये सारी चीजे मुहमाया लगने लगती है वो जो उस समय हमारे मन में भाव जगता है उसी को कहते है निर्वेद जब हम कहते हैं कि अरे सब को छोड़ के मैं कहीं चला जाओं हिमाले पर चला जाओं तपस्या करने चला जाओं वगेरा वगेरा जो हमारे मन में आता है तो उसी को कहते हैं निर्वेद तो हमारे साथ निर्वेद भी हमेशा होता है चलिए आगे बढ़ते हैं आगला लेते हैं ये ये तो हमारा स्थाइभाव हो गया इसके बाद हम विभाव की बात करते हैं most important आपके लिए विभाव है जिसको समझना है आपको तो देखो ये जो हमारा विभाव है विभाव दो प्रकार का हमारा होता है जिसके अंतर हमारा आलंबन और उद्दीपन होता है ठीक है? सजीव जिसके अंदर प्राण है और उद्धीपन हमारा निर्जीव होता है ये बात आपको ध्यान में रखना है विभाव के अंदर दो तरह के हमारे विभाव होते हैं एक होता है सजीव विभाव और एक होता है निर्जीव विभाव निर्जीव कौन सा होता है जिसे हम उद आस्रिय आलंबन के नाम से जानते हैं आस्रिय आलंबन देखो आपको शब्द से ही सीखना है आस्रिय जहां आस्रे लिया जाए इस्थाई भाव जहां आस्रे ले रहा है मतलब जिसके मन में भाव जग रहा है उसको कहते हैं आस्रिय आलंबन जिसके ह्रदय में भाव उत्पन ह तो कोई नायक या नायका हो सकता है, ठीक है, कोई भी हो सकता है, नायक या नायका, सजीव में आपके नायक और नायका ही रहते हैं, ठीक, और विश्या आलंबन, विश्या मतलब, विश्या का मतलब होता है, संबंदित, जिस से संबंदित, यानि हमारे मन में जो भाव जगा ह वो किस से सम्मंदित है या किसके प्रती तो हम कह सकते हैं कि जिसके प्रती जिसके लिए जिसके कारण हमारे मन में भाव जगता हो उसे कहते हैं विश्या आलंबन यानि जिसके कारण या जिसके प्रती मन में भाव जगा है यह नाईका अगर यहां पर नायक हो गया तो यहां नाइका हो गया जैसे हम श्रंगारस की बात कर रहें तो मालों हम श्रंगारस की बात कर रहें तो श्रंगारस में एक तरफ अगर आस्रिया आलंबन हमारा नायक है तो विश्या आलंबन नायका होगी अगर आस्रिया आलंबन नायका है तो विश्या आलंबन नायक होगा ठीक है यह कहाँ पर condition, हर जगा यह condition लागू नहीं होती, यह सिर्फ किस की बात कर रही ह। जैसे हम बात करते हैं उद्धीपन की, तो उद्धीपन क्या होता है? उद्धीपन में निर्जीव चीजें, अब निर्जीव चीजें कैसे? तो यहां कहा है कि जिस इस्तिती, परिस्तिती या वस्तु के कारण हमारे मन में जब भावुद्पन हो जाता है अब वो कोई सा भी भाव हो उसको हम क्या कहते हैं उद्धीपन कहते हैं जैसे मान लोग अगर हम बात करते हैं यहां दिया है जैसे चान्नी रात तो चान्नी रात कभी आप देखते हैं या एकांत इस्थल या वर्सा आपने कभी देखा है जब वर्सा आ जाए आप बारिस में जब भीग जाते हैं तो आपको अपने सहयोगी जो आपका साथी है उसक पार्टनर अगर आपके साथ नहीं है तो भी आपको उसकी आदा जाती है तो यानि या फिर कहें एकांतिस्थल, जैसे ही एकांतिस्थल मिलता है, तो आपके मन में प्रेम तुरंट चला आता है, हम जब स्रंगार रस की बात करें, या फिर कभी आपका कोई प्रिये आप से दूर हो गया है, या जिसकी मिनत्यू हो गई है, तो जैसे ही एकांतिस्थल म बात करते हैं कोयल की आवाज या कोयल का कुकना और भी परिस्तिति जैसे मैंने आपको बताया उधारंड जब मैंने दिया याद करो अभी जो मैंने आपको उधारंड दिया थोड़ी दिर पहले कि आप जब 11th क्लास से 12th में गए हैं तो वहां पर तो यहां पर हमारा उद्ध परिपन कहेंगे तो आप इस तरह से पहचान कर सकते हैं सारी चीजों की तो यह हमारा विभाव तो आप लोगों को विभाग भी समझ में आ गया होगा एको आपको ना यह बात सारी चीज़ें बिल्कुल दिमाग में रखने पढ़ेंगी रस जब भी आप पढ़ें अगर इ रस याद करने का एक आधार है बेस आपको समझ में आ गया होगा नहीं समझ में आया होगा न तो वीडियो को दुबारा रिप्ली कर लेना चले आगे बढ़ते हैं आगला है हमारा अनुभाव अनुभाव हमने कहा ही आस्रय की चेस्टा जिसके मन में भाव जगा है उसकी क्रिया प्रतिक्रिया क्या है उसी को कहते हैं हम आस्रय अनुभाव ठीक है तो यहां पर दिया या है आस्रय आलंबन की चेस्टा अनुभाव के अंतर गताती हैं हमारे म जिससे हमें पता चल जाता है कि हमारे मन में भाव जग गया है और कौन सा भाव जगा है यह हमें पता चल जाता है जैसे हम उधारण में अगर देखें तो मान लोग कोई भी हमारे सामने नहीं है सर्म के प्रती मन में प्रेमुत्पन हो जाता है तो सर्म जुक जाती है या पर कहें आंखों से अस्रुधारा बहना अब किसी को किसी की याद आ जाए या किसी की मित्य हो गई है तो आंखों से आसुल armored नहीं लगते हैं भैसे कापना अब भयानक रहसे तो वहां पर क्या होगा अनभाव डर्ग ना कापना जैसे गुस्षे से मूं का लाल हो जाना अगर रौद रहस आ गया तो क्रोध आ गया वहां पर यह इस्तिती हो सकती है वमन करना वमन कहते हैं वोमिटिंग को उल्टी करना तो जैसे अब हम कोई घ्रनातमक चीजे देख लेते हैं तो वहां पर हमारा जब मन में हमारे जुगप सा उत्पन हो जाती है तो वमन करना उसका अनभाव हो जाता है अब हम यहां अनभाव की बात करते हैं अब ध्यान रखिए अभी तक तो आप समझ रहे थे लेकिन अनभ है यहां से बहुत जादा कोश्ण से पूछाते हैं MP SI वालों के लिए यहां से कोश्ण पूछे जाते हैं अनभाव के चार भेद हैं कौन-कौन से काईक अनभाव काया सब्द से बना है काईक अब काईक काईक अनुभाव कौन सा है यानि सरीर के अंगों द्वारा उत्पन कोई चेस्टा। जब शरीर के अंगों द्वारा कोई चेस्टा उतपने की जाती है। उसको हम कहते हिए काइक। जैसे हम कह सकते हैं। सामने से एक चेहरा आपको सुन्धर सा दिखाए दिया। अब जैसे ही वो चहरा दिखाई दिया और आपको लगा कि जब वो आपकी तरफ देख रहा है तो आप तुरंत बालों में हाथ मारने लग जाते हैं या कोई स्टाइल करने लग जाते हैं तो ये जो आपने बालों में हाथ मारा ये क्रिया क्या है ये है काईक चेस्टा ठीक है सरीर के अंगों द्वारा जो चेस्टा की है अब जैसे वाचिक अनुभाव वाचिक मतलब वाणी जो आप बोलते हो जैसे वाणी के द्वारा उत्पन चेस्टा सपोज करो कोई सामने से आ रहा है वो चेहरा आपको बहुत पसंद लगा आपके मन में एकदम से रती का भाव जगा तो जब वो बगल से गुजरता है तो आप बोलते हो ना अच्छे लग रहे हो वैसे आप ऐसा नहीं बोलते हैं यह तो मैंने बहुत सही सब्द बोल दिया है आप तो कुछ और ही बोलते हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं तो जब आप मुझ से बोलते हैं यानि जब आप कहते हैं कि आप अच्छे लग रहे हो यह जो आपने क्रिया प्रितिक्रिया की है इसी को कहते हैं वाचिक अब जिसे आहारे अनुभाव वेस भूसा के द्वारा उत्पन चेस्टा जैसे कभी आपने देखा है आप कहीं जाते हैं तो जो कर जो होता है वो ऐसे अपने कपड़ों के द्वारा क्रिया प्रतिक्रिया करता है आपको हसाने की कोशिश करता है नकली नाक लगा के या टोपी लगा के या नकली पेट गिराके, तो वो जो कपड़ों के माध्यम से जो चेश्टा होती है, वो आपकी किसके अंदर आती है, अहरे के अंदर आती है, वेस भूसा के द्वरा, ठीक, उसके बाद आता है आपका सात्विक अनुभाव, सात्विक, सात्विक या इसको कुछ लोग मानसिक अनुभाव भी कहते हैं, मानसिक मतलब मन में, अब आप इसे कह सकते हो कि सत्व के योग से उत्पन चेश्टा, दिमाग में आएगा ये सत्व का योग क्या है, तो सत्व के योग से उत्पन चेश्टा वो होती है, जिन पर हमारा कोई वस नहीं चलता, ये चेश्टा होगी ह होगी आप अनभाव जो आपकी काईक चेस्टा है उसको रोक सकते हैं आप वाचिक चेस्टा को रोक सकते हैं अहारे चेस्टा को रोक सकते हैं ठीक है लेकिन आप सात्विक जो आपका सात्विक अनभाव है इसको नहीं रोक सकते जैसे हातों से कंपन होना या आँखों से अश्रू आ जाना सपोज करो अप फिर से वापस लोट जाओ अपनी उसी कल्पना में जो मैंने आप से अभी कराई थी जब आप 12 में आये हैं अब वो जो नया व्यक्ति आया है आपके मन में जिसके प्रती हमेसा भाव है हर दिन आप मिलते हैं 4-5 महीने हो गये हैं आपने उनसे बात करने की कोशिश नहीं की वो आखों से आपकी सारी बाते समझते हैं तो उन्होंने सुचा कि चलो हम ही अपनी तरफ से दोस्ति का हाथ बढ़ाते हैं तो वो आए आए आपके पास और आप से उन्होंने कहा कि केमिस्ट् बुग है आपके मन में प्रेम है लड़ू फूट रहे मन में उत्साहित हो गए हैं आप लेकिन आप दिखाना नहीं चाहते आप नहीं चाहते कि उनको पता चले कि आपके अंदर प्रेम हैं तो आप बिल्कुल एकदम सांत स्वभाव से अपनी वो बुग उठा के कहते हैं अब खुदी सोचो, अगर आपके दोस्तने मांगी होती वो किताव, तो आपका हाथ कापता क्या? नहीं कापता, लेकिर उनके साथ क्यों कापरा है? क्योंकि आपके मन में भाव है, आपके मन में जो इस्थाई भाव उत्पन हुआ है, उसने आपके मन में सात्विक योग से उत्पन चेश्टा होती है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा, आगे आपका दिया है अहाँ पर संचारी भाव, संचारी भाव का दूसरा नाम है, व्यविचारी भाव, आपके एक्जाम के लिए एक प्रश्न तयार हो गया, क्यों पू रहते हैं, बदलते रहते हैं, और आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, जैसे मैंने आपको बताया स्थाई भाव, तो स्थाई भाव एक समय में एक होता है, और लेकिन ये संचारी भाव जो है, एक समय में एक से अधिक हो सकते हैं, ठीक, दूसरा अंतर इन में क्या होता ह जो इस्थाई भाव है, वो सिर्फ और सिर्फ 9 होते हैं, लेकिन ये संचारी भाव 33 होते हैं, 33 होते हैं, तीसरा अंतर इस्थाई भाव और संचारी भाव में, इस्थाई भाव हमारी जो हिर्दे में हैं, यानि सब के पास होते हैं, 9 के 9 इस्थाई भाव हर प्राणी के पास ह लेकिन यह जो हमारे संचारी भाव हैं इन में जरूरी नहीं कि यह सारे के सारे भाव हर प्राणी में हो इन भाव को आप कंट्रॉल कर सकते हो यानि भाव तो आपके पास होंगे लेकिन आप इने कंट्रॉल कर सकते हो इन 33 में कुछ भाव आपके पॉजिटिव होते हैं यानि जने हम कहें और अपनी संसकार आप अपनी मानत्रत की आधार पर उन भावों को गारी जातें जैसे यहाँ पर दिया है हर्स, हर्स, विशाद, तरास, लज्जा, ग्लानी, चिंता, संका, असुया, अमर्स, मोह, गर्व, उच्सुकता, उगरता, चपलता, दीनता, जरता, आवेग, निर्वेद, द्रती, मती, बिबोध, वितर्क, श्रम, आलस, निद्रा, उनमाद, निद् अपन, स्मृति, मत, उनमाद, अभित्या, और अपिस्मार, व्याधी और मरण, यह आपके 33 हैं, आप इन यह आपके संचारी भाव में आते हैं, जो आपके, और एक बाद भी आपको धियान रखना है, कि स्थाई भाव, एक रस का एक ही स्थाई भाव होता है, लेकिन संचा संचारी भाव एक से अधिक रस में भी आते जाते हैं, यह आपको ध्यान रखना है, चलिए आगे हम शुरू करते हैं अपना रस के बारे में, हमारे यहाँ पर रस दिये हैं, कुल कितने रस हम पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं 11 रस, अब 11 रस में हमारी जो श्रंगार रस है, श्रंगार रस के दो उपभेद होते हैं, संयोग श्रंगार और व्योग श्रंगार, इसके बाद करुण रस का इस्थाईभाव शोख हो जाएगा, श्रंगार का रती हो जाता है, इन दोनों का रती रहता है, ठीक है? हास रस का हास हो जाएगा, रौदर रस का क्रोध, वीर रस का उत्सा, विभथ्स का जुगपसा, भयानक का भय, अदभुत का विश्मय, और सांत रस का निर्वेद अब यहां पर आपको ध्यान रख देना है कि यह जो आपके आठ है अदभुत रस तक यह भरत्मुनी के द्वारा लिखे गए हैं, ठीक है, सांत रस इसको हम नौवा रस के नाम से जानते हैं, आपके एक्जाम में यह कोशन्स आता है, आपसे पूछ लिया जाता है, नौवा रस कौन सा है, तो नौवा रस आपका सांत रस होता है, और यह भी ध्यान रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ नौवा करके ही पूछा जाता है, अब ऐसे नहीं पूछेगा आपसे कि दूसरा रस कौन सा है, तीसरा कौन सा है, चौथा कौन सा, यह नहीं आएगा, ठीक है, और अ आपके एक्जाम में ये नौवा इसलिए पूछा जाता है कि भरतमुनी नहीं जब से बनाए और जब तक उधवट ने उसके बारे में बताया तब तक आठ ही थे आठ के बाद जब नौवा बना तो इस वज़ा से ये कोशन बना था कि नौवा और नौव के बाद जो आपका 10 और 11 दिया है इन में भी काफी अंतर था इस वजह से इसको संख्या दी गई है कि ये नौवा रस है ठीक है और अगर इसके बाद बहुत सारे में देखती हूं काफी सारे स्टूडेंट मुझसे कोशन पूछते हैं बहुत लोग इस तरह के कोशन बना लेते हैं अब जैसे क्या करते हैं वो वो सूछते हैं कि नौवा रस बता दो या दूसरा रस बता दो तो इस तरह की जो कोशन अपने आप से गढ़ लेते हैं उन लोगों को ना यहां पर थोड़ा सा ये भी समझना चाहिए कि ऐसे कोशन ना बनाओ जिसका कोई लाजिक ना हो और कोशन बनाने से पहले लाजिक को समझो चीजों को अच्छ बनाने से पहले सोचना चाहिए उन लोगों को कि जो वो खुद गशन बना रहे हैं किया उनके पास कोई तरक है, अगर उनके पास उसका कोई तरक की आधार नहीं होता तो उन्हें इस तरह के कोशन जड़ने की आवश्यकता नहीं है खर चलिए आप लोगों को मैंने यहां पर यह बता दिया. तो यहां पर सांत रस किसका लिखा है, उद्भट का लिखा है, सोरी, सांत रस के बारे में जो बताया है, वो उद्भट ने बताया है, भक्ती रस के बारे में इसा विश्यक रती हो जाएगा, ठीक है, और इसको बताया है रूप गो स्वामी नी और वातसले रस जो है संतान विश्यक रती इसका स्थाइभाव हो जाएगा और विश्वनात ने इसके बारे में इसके विश्य में बताया है ये हम 11 रस जो हैं इन 11 रस के बारे में हम पढ़ते हैं तो शुरुबात करते हैं हम सबसे पहले स्रंगार रस की और देखो आज मैं आप लोगों को स्रंगार रस पढ़ाऊंगी पूरा पढ़ाऊंगी हाला कि जब मैं क्लास लेती हूं तो ये जो हमने अभी चार टॉपिक पे जो डिसकस किया लिखवाना भी पढ़ता है यहां तो मैंने आप लोगों को चीज़े लिख कर दिखा दी हैं तो उसमें लिखवाते हैं जब हम पढ़ते हैं तो हमारा डेढ़ घंटा ऐसे ही कम्प्लेट हो जाता है तो लेकिन अभी हम ओनलाइन क्लास ले रहे हैं आप लोग पढ़ रहे हो तो फिर मैं पढ़ाती हूं स्रंगारस आप लोगों को आगे तो चलते हैं देखो यहां पर यह भी मैंने लिखी दिया है आप लोगों को समझाने के लिए अगर आपको यह PDF चाहिए तो आप लोग ना मेरे जो एप है निधी अकैडमी उस पर चले जाना वहां से डाउनलोड करके आप यह एप ले सकते हैं अभी नई क्लास के बाद क्लास के दो-तीन गंटे बाद तभी जाके आपका अपडेट होगा तो यहां पर हम सबसे पहले बात करते हैं पहले रस यानि स्रंगारस की और स्रंगारस के विशह में पढ़ने से पहले इसके विशह में कुछ हम चर्चा करेंगे जो हमारे एक्ज जब । नायक और नाईका के बीच उनके प्रेम निलाप उनके प्रेम बलाप या उनके विरह का ग्राण किया जाता है उसको हम श्रहांगारस के अंदर रखते हैं तो कोई भी काववे जब हमारा होता है, अब हो सकता है कि आपके दिमाद में ये वाली बात आए कि काववे क्या होता है, तो यहाँ पर आप एक बात समझना, हम अगर एक काववे को परिभासित करें, तो हम कह सकते हैं, जब हमारे मन में कोई भाव आता है, कोई विचार आता चैने वो हम कविता में दे दे चाएं वो हम उसको कहानी में दे दे या हम उसको उपन्यास में या किसी भी तरीके सेावе या पद किसी भी रूप में जब हम अपने विचार को लिखित रूप दे देते हैं वही हमारा कावे कहलाता है और जब ये कावे एक व्यक्ति से कई व्यक्तियों का मिलकर एक जगा बनता है उसको हम साहिते कह देते हैं और जब कोई साहिते एक भासा का होता है तो वो उस भास परिभासा का साहिते कहलाता है ठीक है तो यह मैंने बहुत सोड़ तरीके से आपको इस चीज़ के बारे में बताया तो यहां पे हम जब भी परिभासा पढ़एंगे with j किसी काव्य में तो आपको उस बात को समझना है कि जो भी कहानि कोई कवीता कोई पंक्ती जो दी हुई है हम उसकी बात कर रहे हैं, तो कावे में जब हम नायक्त तथा नाहिका के परस पर मेल मिलाप या उसके विरह का वर्णन करते हैं, तो अब आपकी दिमाग में एकदम से question आ रहा होगा कि विरह क्या है तो इसको हम आगे detail में समझेंगे पहले इसके प्रशन पर देखते हैं जो हमारे exam में प्रशन किये जाते हैं उन पर focus करते हैं इसका जो इस्थाई भाव है वो रती होता है हमें इस बात का ध्यान रखना है इस्थाई भाव क्या है इस के दो भेद होते हैं दो भेद कौन-कौन से हमने अभी देखा था संयोग शरंगार और वियोग शरंगार चलिए यहां पर हम देखते हैं कि संयोग शरंगार के बारे में बात करते हैं पहले तो संयोग शरंगार आपको इसे समझ लेना है रटना नहीं है सिर्फ समझ लेना ह सम प्लस योग सम मतलब साथ योग माने मिलना जो साथ में मिलते हों तो हम कह सकते हैं कि जब हम स्रंगार की बात कर रहें तो वहां पर नायक और नायका होंगे तो जब कोई नायक और नायका साथ हैं, एक साथ हैं, उस समय जो वर्णन किया जाएगा, वो संयोग श्रंगार में आएगा, लेकिन इसके साथ एक चीज और धिहान रखिएगा, नायक और नायका दोनों साथ में हों, यानि नायक भी है वहाँ और नायका भी, अगर किसी पंक नायक या नायका में से किसी का भी देखो यहां पर मैं दोनों में से कहूंगी हाला कि 90% नायका का ही रूप सौंदर्रे की वर्णन का होता है अगर नायक या नायका किसी का भी रूप सौंदर्रे का वर्णन हो ठीक है रूप सौंदर्रे का वर्णन तो वहां पर भी क्या होग संयोग स्रंगार होगा यह ट्रिक है आपकी शब्दों से ट्रिक नहीं निकालनी है भाव से निकालनी है लेकिन इस तरह से द्याद रखिएगा मैंने आपको यहां पर कहा कि अगर कोई नायक या नायका पास में हैं एक दूसरे के आसपास हैं ऐसी पंक्ति का वर्णन है तो व जब हम इसके बारे में बात करते हैं तो फिर आते हैं हमारे रज के वो भेध जिनके बारे में हमने पढ़ा क्या यानि कह सकते हैं कि हम भी पंक्ति के अंदर आस्री यालंबन क्या होगा हमें दिमाग में है जिसके मन में रती का भाव जग रहा है वो हमारा आस्रिया आलंबन होगा लेकिन इसके साथ-साथ एक बात और ध्यान रखिएगा आस्रिया आलंबन में केवल और केवल नयक और नाइका ही नहीं होते, इसके साथ साथ कौन-कौन होते हैं, कवी होता है, श्रोता होता है, पाठक होता है, दर्सक होता है, लेखक होता है, यानि कवी, श्रोता, पाठक, दर्सक, लेखक, जो भी हमारे दिये हैं, वो सब किसके साथ होते हैं, वो आस्रिया आलंबन के साथ होते ठीक है तो यह हमें दिमाग में रखना है विश्या आलम मन की बात करें तो वह है व्यक्ति जिसके कारण मन में भाव जगा है उसके बाद उद्धीपन उद्धीपन क्या होता है वस्तुएं या परिस्तितियां जिनके कारण मन में भाव जगा है ठीक है वे वस्तुएं या पर करें तो अनुभाव में क्या आएगा? आस्रिय की चिस्टाइं आस्रिय मतलब जिसके मन में भाव जगाँ है, उसकी क्रिया प्रतिक्रिया क्या है? उसे हम क्या कह संचारी भाव के अंदर हर्स, जिग्यासा, उत्षुक्ता और लज्जा ये जो हमारा स्रंगार है यानि संयोग स्रंगार इसके अंदर इन में से कोई एक या इन में से कोई दो या इन में से कोई तीन संचारी भाव हमारा उस पंक्ति के अंदर होगा जो संयोग श्रंगार के अंदर रहेगी ठीक है इसके बाद हमारे यहां पर कुछ पंक्तियां दी हैं अब हम देखते हैं कि जैसे हमारे एक्जाम मेरी यह पंक्तियां दे दी गई तो हम इनका कैसे भावार्थ करेंगे अब समझने वाली चीज़ यह है यहां पर अब यह जो आपका भावार्थ है ना आपको यह ध्यान देना है कि यहां पर हम भावार्थ करने जा रहे हैं लेकिन भावार्थ इतनी आसानी से नहीं होता उसके लिए हमें चाहिए शब्दावली और मैंने आप लोगों को बताया है मैंने अभी आपको न शब्दावली की सीरीज सुर फिर दो दिन आपको शब्दावली का सैट दूंगी आपको सब्दावली का सैट याद रखना है एक बात और मैंने देखा कि जब आपको पता चल जाता है थामनेल पर कि यहां पर पयावची है इसमें तो कुछ मेडम ने पढ़ाया नहीं होगा तो आप उसको व्यू भी नही शब्द समू होना चाहिए सब्द भंडार होना चाहिए तभी आप हिंदी को सीख पाएंगे तो आपको व्याख्या सुनने से पहले उसके शब्दों को याद करना है इसलिए जो हमारे शब्द आएंगे उनको आपको सबको पढ़के रखना है याद करके रखना है अपने ठीक है तो आपको भावार्थ करते समय इनकी जरुवत पड़ेगी तो आपको याद रखना है आप देखो यहाँ पर मैं समझाती हूँ अगर आप सब्जेक्टिव एक्जाम की तियारी कर रहे हो तो आपको सीखना होगा कि भाव हमको कैसे निकालना है और उसकी व्याख्या कैसे करनी है यहाँ पर पंक्ती आपकी दी है बूजत शाम कौन तू गोरी कहां रहत काकी है बेटी देखी नहीं कबू ब्रिज खोरी काहे को हम ब्रजतन आवती खेलत रही आपनी पौरी सुनत रहित स्रवननी नंदन ठोटा करत फिरत मांखन दही चोरी तुमरो कहा चोरी हम लेहों खेलन चलो संग मिल जोरी सूरदास प्रभुरसिक सिरोमनी बातिन भुरई राधिका भोरी अब आपके एक्जाम में ये पंक्तियां उपर की दो पंक्तियां भी आ सकती है या फिर ये पूरी पंक्तियां भी आ सकती है और आपसे पूछ सकता है कि इसका इस्थाई भाव क्या है, इसका रस क्या है, इसमें अनुभाव क्या है, विसिया आलंबन क्या है, आस्रिया आलंबन क्या है, इसका उद्धीपन क्या है या इसका संचारी भाव क्या है तो आप कैसे समझेंगे इन सारी चीजों को तो पंक्ति देखो, आप यहां देखेंगे, अच्छा मैं यहां पर आपको इस समय बता देती हूँ, यह पंक्तियां उस समय की हैं, जब भगवान स्री क्रेश्ण अपने सखाओं के साथ गली में खेल रहे हैं, और पहली बार राधा जो हैं वो गोकुल आई हैं, और जब वो वहाँ पर आई हैं, तो क्रेश्प ने राधा को देखा है, और राधा को पहली बार ही देखकर उनके मन में प्रेम का भाव जग गया है, और वो राधा से आके बातचीत करने लगे हैं, अब इसी पंक्ति को यहां पर बताया गया है, अब सपोज करो, हो सकता है कि आपको न जो शाम है, वो पूछ रहा है, बूजत मतलब पूछ रहा है, कौन तू गोरी, हे गोरी, तुम कौन हो, अब यह गोरी कौन है, राधा है, आपको पता है, चलो मैं आपको पहले परिचित भाव में बता देती हूं, ताकि आपको स्रंगार रस का आनन्द भी मिले, ठीक है, फिर उसके बाद मैं आपको अंजान वाले भाव में दुबारा इसकी व्याख्या बता दूगे, तो यहाँ पर हम जानते हैं, कि भगवान स्री क्रिश्म जो है, वो राधा के पास आते हैं, और उनसे पूछते हैं, हे गोरी, तुम कौन हो, कहां रहत, कहां रहती हो, काकी है बेटी, किसकी बेटी हो, देखी नहीं कबव ब्रिज खोरी, मैंने यहाँ पर देखो ध्यान रखना, खोरी का आर्थ यहाँ पर है, गलियां, कि ब्रज की गलियों में इससे पहले तो तुमको देखा ही नहीं, अब जब क्रश्न ने इस तरह से पूछा, तो राधा ने उनक कहा है, काहे को हम ब्रजतन आवत, हम ब्रज के ब्रजतन मतलब यहाँ पर ब्रज के मैदान में, हम ब्रज के मैदान में काहे को आएं, या क्यों आएं, खेलत रही आपनी पौरी, पौरी का मतलब आंगन के लिए आ जाता है, कि हम अपनी ही आंगन में खेलते रहते थे, हम य रीजन बताती है, वो क्रिष्ण के थोड़ा सा कटैक्ष करने की कोशिश करती है, तो रीजन बताती है कि हम क्यूं आए हैं यहां पर तो फिर कहती हैं सुनत रही सरवनणी नंदन ठोटा, यानि हम अपने स्रवननी का मतलब है यहाँ पर अपने कानों से कि हम अपने कानों से नंद के बेटे के बारे में सुन रहे थे कि करत फिरत माखन दही चोरी कि वो माखन और दही की चोरी करता फिरता रहता है तो मैंने ऐसा अपने कानों से सुना था तो हम उसको देखने के लिए आए है अब कृष्ण जी को आप पता है आप देखो किसी को इस तरह से बोलेंगे सामने तो उनको बुरा तो लगे गाई अब कृष्ण जी भी कम नहीं है वो भी बातों में बहुत तेज है तो वो राधा से तुरंत क्रॉस कोशन करते है तुमरों कहा चोरी हम ले हो तुमारा हमने क्या चोरी कर लिया जो तुम यहाँ पर चली आई खेलन चलो संग मिल जोरी और फिर वो कहते हैं कि ना ही तो हमने तुमारा कुछ चोरी किया है और ना ही हम तुमारा कुछ चुराने वाले हैं तुम ऐसा करो हमारे साथ जोरी मिला कर खेलने चलो अब बंक्ती आगे कहते है सूरदास प्रभू रसिक सिरोमनी बातन भुरई राधिका भोरी अब सूरदास जी कहते हैं क्योंकि यह जो पद है यह सूरदास जी ने लिखा है तो सूरदास जी कहते हैं कि रसिक सिरोमनी सिरोमनी का मतलब है जो सबसे उपर है रसिक मतलब आसिक जो आसिकों में सबसे उपर माने जाते हैं वो कौन? भगवान स्री कृष्ण अब आसीकों में भी सबसे उपर किन को माना जाता है उन्होंने बातिन भुरई अपनी बातों में राधिका भोरी भोली भाली राधिका को बहला लिया है और उनको खेलने के लिए ले गए हैं अपने साथ तो यहां पर देखो इन पंक्तियों में आप को पता चलता है संयोग श्रंगार है कैसे नायक और नाई का दोनों पास हैं आपस में बात कर रहे हैं क्रिश्ण के मन में प्रेम का भाव जगा है तो यहां पर क्या हो गया हमारा इसके अंदर संयोग हो गया दूसरा अगर हम बात करें कि इसमें आस्रिया आलंबन कौन है त उद्धीपन क्या है? उद्धीपन है राधा का पहली बार ब्रज की गलियों में आना और कृष्ण का उनको देखना तो यहाँ पर उद्धीपन मतलब परिस्तिती क्या है तो राधा पहली बार ब्रज की गलियों में आई है और यहाँ अनभाव क्या है? अनभाव है क्रिश्न का जाकर राधा से पूछताच करना तो यहाँ पर क्रिश्न राधा से जाकर पूछताच करते हैं जब उनके मन में फ्रेम का भाव जगता है तो अनभाव हो गया और संचारी भाव इसके अंदर क्या है? यानि क्रिश्ण को जाननी की उत्सुकता है कि ये कौन है, कहां से आई है, तो इस तरह से हम इसके अंदर जितने भी अव्यब हैं, सब को पहचान लेते हैं, कैसे पहचान पाए हम ये सारे अव्यब, ये पहचान पाए इसके भावार्थ से, कहां से आया इसका भावार्थ, इ सीखेंगे आप चाहे पंतीर के सीबी हो जैसे चलो मालो हम दूसरा उधारण लेते हैं यह हो गया एक हमारा श्रंगारस का यह हमारे एक्जाम में आता रहता है दूसरा हमारा यहां पर दिया है कहत नटत रीजत खीजत, मिलत, खिलत, लजियात, भरे भवन में करत हैं, नैनन ही सब बात, अब यह हैं अमारे बिहारी जी, आप लोगों ने सुनाई होगा, बिहारी जी के बारे में, आपका एक कॉश्चन भी तयार करवा देती हूं, आपके एक्जाम में ऐसे कॉश्चन पूछ ले जाता है कि गागर में सागर भरने वाले कभी कौन हैं, बताइए, यह रचनाएवम रचनाकार के अंदर आ जाता है, तो आख बंद करके लगा देना बिहारी जी, क्योंकि वो गागर में सागर भरते हैं, अब गागर में सागर भरना मतलब कम शब्द में बहुत जादा बातों की व् इस कहत इतने ही शब्द में एक पूरी पंक्ती है कैसे समझो इसको परिस्तिती क्या है यहां पर परिस्तिती यह है कि नायक और नायका और उनके परिवार जन एक भवन में बैठे हैं किसी महत्पूर्ण बात पर चर्चा करने के लिए अब एक तरफ जो नायका है उसका लेकिन जो नायक और नायका है उनको सिर्फ अपने प्रेम से मतलब है उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं कि वो लोग क्या बात कर रहे हैं किस मुद्दे पर बात कर रहे हैं तो नायक और नायका एक दूसरे को देख रहे हैं और एक दूसरे को देखते हुए क्या बात करत रीजत का मतलब होता है दबाब डालना जो नायक है वो नायका पर दबाब डालता है खीजत का मतलब होता है गुसा हो जाना अब जो नायका है वो खीज जाती है गुसा हो जाती है और अपनी नजरों को हटा लेती है मिलत, कुछ समय बाद दोनों की नजरे फिर से मिलती है खिलत, दोनों ही खिल जाते हैं, मुस्कुरा जाते हैं लजियात, अब जैसे ही दोनों नायक मुस्कुराता है तो जो नायका है वो लज्जा जाती है, सर्मा जाती है भरे भवन में करत हैं, नेनन ही सब बात कवी कहता है भरे हुए भवन में नैन ही नैनों में सारी बाते कर रहे हैं अब आपको पता है नायक भी है यहां और नायका भी है तो श्रंगार है इसके अंदर अब आपको ये बात तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं जो नायक नायका है एक वही है एक्सपर्ट आँखी आखों में बात करने में तो जो हमारे बिहारी जी हैं वो इस तरह के ही पद्यांस करते हैं यानि वो अपने कम से कम शब्दों के अंदर बहुत बड़ी-ब बातों को कह देते हैं इन पंक्तियों में आपने समझ लिया इन पंक्तियों में कौन सा रस है हमारा श्रंगार रस है और स्रंगार में भी कौन सा संयोग श्रंगार है एक और उधारन लेते हैं यहां पर पाट्टीन हमारा यहां पर दिया है तीसरा जिसके अंदर दिया है य पंक्तियों में यहां पर अब द्रस से कुछ ऐसा है आपको पहले द्रस से बता देती हूँ इस से आपको आनंद भी आएगा स्रंगार रस पढ़ते हुए आपको आनंद ना आये तो फिर बेकार है फिर रस पढ़ना तो यहां पर द्रस से यह है कि भगवान सिरकेश्टम जब बासुरी बजाते हैं तो एक दिन प्लान करके जो राधा जी है वो उनकी बासुरी को छिपा के रख देती हैं और वो जब बासुरी को छिपा के रख देती हैं और कृष्ण उनसे बासुरी के बारे में पूछते हैं तो उसी घटना पर यहां पर बात है कि बत्रस लालच बत् अल्लो दोवड के आवरती करके न इसके अंदर अलंकार उत्पन करने की कोशिश की है कौन सा अलंकार अनुप्रास अलंकार हर एक चीज को आपको ऐसे ही समझना है चाहे वो आपका रस हो चाहे वो आपका अलंकार हो आपको बड़े ध्यान से गौर से हर चीज को समझना है उसके भावात से आपको सारी चीजों का पता चलता है तो चलिए अभी हम तो यहां पर कहा गया है कि बत्रस लालच यानि बातों का रस लेने के लिए के लालच में लाल की लाल का मतलब यहां पर कृशण है तो कृष्ण की मुरली को धरी लुकाए, लुकाए मतलर छिपा लेना, जो कृष्ण की मुरली है, उसको रादा ने छिपा कर रख लिया है, सोह करें, सोह मतलब सौगंद लेती हैं, किसम खाती हैं, कि नहीं मैंने नहीं लिये, बहुन हसें, और आँखी आँखों में फिर हसती है किसम खाती है आखी आखों में हसती है देन कहें अब जब कृष्ण को पता चल जाता है यह आखी आखों में हस रही है इसका मतलब इसी ने लिया है वो कहते हैं दे दो तुमने नाट जाती है कि नहीं दूंगी तो यहां पर जार उस ही वजह से बात तो कर रहे हैं तो यहां पर भी नायक और नाइका दोनों साथ हैं तो यहां दो बात करना चाहते हैं तो राधा का मन में भाव है तो हू आस्रिया अलम wär न हो किसके है बात करना यहां तो राधा की इस साथ मन होले लामых को wh lol तो उद्दीपन क्या है? मृली को छिपा कर रख लेना. तो यहांपर अनुभाव क्या होगा? कि राधा क्या कर रही है? उनकी सौगंद ले रही है, हस नहीं है, यह अनुभाव हो गये. संचारी भाव क्या है? यहांपर उनसे बात करने का लालच, यानि जिग्यासा है, उत्सुकता है, हर्स है, प्रेम है, ये सब किसमें आ जाएंगे, संचारी भाब में आ जाएंगे, तो इस तरह से आप इनके अवियव होते हैं, उनको भी पहचान कर लेते हैं, तो आज हमने पढ़ा श्रंगार रस के बारे में, यानि श्रंगार रस का पार्ट है, वियोग सरंगार और करून रस या इसके बाद के जो रस हैं, तो हम उनकी क्लास करेंगे, तो आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी, मुझे कमेंट्स करके बताईएगा, मैं तब ही आपको इसके आगे कराऊंगी, इसके साथ साथ मैं आप लोगों को एक चीज औ पसंद कर रहे हैं, आपको एक बात और कहना चाहती हो, पहले मैं ऐसे सोचती थी, मुझे थोड़ा सा ये लगता था कि जैसे हमारे यूटूब पर लोग जो है वो एक ट्रिक को या एक सौट तरीके को बताना ही प्रिफरेंस देते हैं, उसी को प्राथमिक्ता में रखते है और स्टूडेंट भी उस चीज़ को प्राथमिक्ता देते हैं कि हमें सौट सौट बता दो, तो पहले मैं ही सोचती थी कि अगर मैं आप लोगों को बहुत जादा डीप में बताऊंगी, बहुत गहराई से बताऊंगी तो पता नहीं आप लोग उसको पसंद करेंगे या नह करेंगे, लेकिन आपके जो कमेंट्स मुझे मिले और आप लोगों ने जो इस बात पर ही फोकस किया, कि मैम आप जो हमें समझाती हो इतने अच्छे से और हमें तब समझ में आता है, तो सच बताऊं, तो मुझे इतना रिलेक्स मिला, अब मेरे अंदर से वो डर खतम हो गया है, कि आप लोग इसको पसंद करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि मैं पहले यही सोचती थी, कि जो मार्कीट में चलन है, क्या मुझे भी वैसे ही फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन मैंने कोशिश करी, कि आप लोगों को समझा सकूं, कि पढ़ाई कभी भी हम रटकर नहीं क कर सकते, क्योंकि जब हम किसी चीज को बहुत गहराई से समझ लेते हैं, तो हम उसके मास्टर हो जाते हैं, और मेरा उद्देश से आप लोगों को मास्टर बनाना है, यानि हिंदी भासा में इतना मास्टर बनाना है, कि कहीं से भी कुछ भी कोई भी पूछे, घुमा फिरा क के बारे में मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा, आपकी ही आपकी जो कमेंट है ना, उसी पर डिपेंड करता है आपकी आगे की क्लासेज भी, क्योंकि मैं आने वाले दिनों में मैं ये सूच रही हूँ, कि मुझे अभी अपने बहुत सारे विद्यार्तियों को ये जो कि मैं उस चीज़ को ऑनलाइन यानि यहां पर ही आपको यूटूब पर ही मैं आपको उसको पढ़ा दूँ, आप पर भी क्लास चली जाएगी, आप लोगों को भी मिल जाएगी, या फिर सिर्फ अपने ही स्टूडेंट को दूँ, तो आप लोगों की कमेंट पर डिपेंड करता है कि आप मेरे पढ़ाने को पसंद कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं और अगर आप मेरे पढ़ाने को पसंद कर रहे हैं तो आप जादा से जादा इसको शेयर करिए, मुझे होसला मिलता है, जब आप लोग बहुत जादा मात्रा में आके देखते हैं आप जब व्यू ब भासा बनाना है यह मेरा उद्देश है आपका उद्देश क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा चलते हैं आज हम इतना ही करते हैं आज के लिए इतना ही ग्यान काफी है मिलते हैं फिर अगले वीडियो में जै हिंद जै हिंदी